हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का mygkcoursehindi YouTube channel. दोस्तों, यह वीडियो computer gk का पार्ट नाइन वीडियो है और आज की वीडियो में 50 most important computer GK question answer बताने वाला हूं, जो आने वाले सभी एग्जाम के लिए लाभदायक रहेगा। प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं।
Question number one, slide show बनाने के लिए किस एप्लीकेशन का इस्तेमाल होता है? सही आंसर है पावर पॉइंट। स्लाइड शो बनाने के लिए पावर पॉइंट एप्लीकेशन का इस्तेमाल करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, कंप्यूटर से जुड़े केबी का क्या अर्थ होता है? सही आंसर है किलोबाइट। केबी का फुल फॉर्म होता है किलोबाइट और एमबी का फुल फॉर्म होता है मेगाबाइट और जीबी का फुल फॉर्म होता है गीगाबाइट और टीबी का फुल फॉर्म होता है टेराबाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, पेज पर कितने मार्जिन होते हैं? सही आंसर है चार। पेज पर चार मार्जिन होते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग होते हैं, एएलयू, कंट्रोल यूनिट और रजिस्टर। प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग होते हैं, पहला है एएलयू, दूसरा है कंट्रोल यूनिट और तीसरा है register. Next question, question number five है, माइक्रो प्रोसेसर जो कंप्यूटर का मस्तिष्क होता है उसे कहा जाता है microchip. Question number six, machine language प्रयोग करती है numeric code. Question number seven, microprocessor किस पीढ़ी का कंप्यूटर है? सही आंसर है चतुर्थ पीढ़ी। माइक्रो प्रोसेसर चतुर्थ पीढ़ी की कंप्यूटर है। Question number eight, storage device पर जो मुख्य फोल्डर होता है उसे क्या कहते हैं? सही आंसर है root directory. Question number nine, वह चीज़ जो निर्देशों को सरलता से समझ गई कहलाती है user friendly. Question number ten, वे विशिष्ट प्रोग्राम जो वेब पर आवश्यक सामग्री को ढूंढने में उपयोगकर्ता की मदद करती है कहलाते हैं search engine. Question number eleven, Word में किसी डॉक्यूमेंट में किसी विशिष्ट शब्द या मुहावरे को ढूंढने के लिए सबसे सरल और तात्विक तरीका है फाइंड कमांड का उपयोग करना। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, इंटरनेट पर सर्वर से कंप्यूटर द्वारा सूचना प्राप्त किए जाने की प्रक्रिया को कहते हैं downloading. Question number thirteen, browser, poster और न्यूज़लेटर बनाने के लिए किस प्रकार का सॉफ्टवेयर सबसे ज़्यादा उपयोगी है? Desktop publishing software. Question number fourteen, chat क्या है? चैट है टाइप की हुई बातों जो कंप्यूटर पर घटित होती है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, पास्कल है कंप्यूटर की एक भाषा। पास्कल जो है एक कंप्यूटर की भाषा है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, एक डिजिटल वॉच में किस तरह का कंप्यूटर हो सकता है? सही आंसर है एम्बेडेड कंप्यूटर।
Question number seventeen, junk email का अन्य नाम है स्पैम। जंक ईमेल का अन्य नाम है spam. Question number eighteen, e commerce के जरिए क्या संभव है? ई कॉमर्स के जरिए इंटरनेट पर बिजनेस करना संभव है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, वर्तमान डॉक्यूमेंट में बदलाव क्या कहलाता है? सही आंसर है एडिटिंग। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, आपस में संबंधित फाइलों का संग्रह क्या कहलाता है? सही आंसर है रिकॉर्ड। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, अपनी स्थिति से हिलाए ना जा सकने वाली मॉडेम क्या कहलाता है? सही आंसर है fix modem. Question number twenty two, computer भाषा फोर्ट्रान किस क्षेत्र में उपयोगी है? सही आंसर है विज्ञान। Question number twenty three, email address याद करने से बचने के लिए क्या इस्तेमाल करना चाहिए? सही आंसर है एड्रेस बुक। ईमेल एड्रेस याद करने से बचने के लिए क्या इस्तेमाल करना चाहिए? Address book. Question number twenty, modem का कनेक्शन किसके साथ किया जाता है? सही आंसर है फोन लाइन। मॉडेम का कनेक्शन फोन लाइन के साथ किया जाता है। Question number twenty five, hardware और सॉफ्टवेयर का संयोजन है जो कंप्यूटिंग डिवाइसेज के बीच सूचनाओं के आदान प्रदान को सुगम बनाता है, उसे कहते हैं नेटवर्क। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, प्रोग्रामन हेतु विकसित की गई सर्वप्रथम भाषा कौन सा है? Fortran. Question number twenty seven, process data को क्या कहते हैं? प्रोसेस्ड डाटा को आउटपुट कहते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, सीपीयू के एएलयू में होते हैं register. Question number thirty one, word या वह फीचर जो कुछ स्पेलिंग हो, टाइपिंग, कैपिटल अक्षरों या व्याकरण की त्रुटियों को अपने आप ठीक कर देता है, उसे कहा जाता है auto correct. Question number thirty two, computer का जनक किसे कहा जाता है? सही आंसर है चार्ल्स बेबेज। कंप्यूटर का जनक चार्ल्स बेबेज को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, चुंबक के डिस्क पर किस पदार्थ की परत होती है? चुंबक के डिस्क पर आयरन ऑक्साइड की पदार्थ होती है। Question number thirty four, expansion card में इंसर्ट किए जाते हैं स्लॉट। एक्सपेंशन कार्ड में इंसर्ट किए जाते हैं slot. Question number thirty five, electronic component वाले थिन प्लेट या बोर्ड को कहते हैं सर्किट बोर्ड। नंबर थर्टी सिक्स, वह सर्किट बोर्ड जिसमें सीपीयू और अन्य चिप होते हैं उसे कहा जाता है मदरबोर्ड। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, भारत में निर्मित परम कंप्यूटर किस प्रकार का कंप्यूटर है? भारत में निर्मित परम कंप्यूटर किस प्रकार का कंप्यूटर है? सही आंसर है सुपर कंप्यूटर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, पास्कल क्या है? पास्कल एक कंप्यूटर का भाषा है।
Question number 39, data processing का क्या अर्थ है? सही आंसर है वाणिज्य उपयोग के लिए जानकारी तैयार करना। डाटा प्रोसेसिंग का अर्थ होता है वाणिज्य उपयोग के लिए जानकारी तैयार करना। नंबर 40, निर्वात ट्यूब किस पीढ़ी के कंप्यूटर से संबंधित है? सही आंसर है प्रथम पीढ़ी कंप्यूटर। निर्वात ट्यूब जो है प्रथम पीढ़ी कंप्यूटर से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 41, प्रोग्राम हेतु विकसित की गई सर्वप्रथम भाषा है फोर्ट्रॉन। क्वेश्चन नंबर 42, किस पीढ़ी के कंप्यूटर में ट्रांजिस्टर ने निर्वात ट्यूब का स्थान लेना शुरू किया? सही आंसर है द्वितीय पीढ़ी कंप्यूटर। क्वेश्चन नंबर 43, ईडीपी क्या है? ईडीपी का फुल फॉर्म होता है electronic data processing. Question number 44, किस प्रोग्राम का चित्र के रूप में प्रदर्शन कहलाता है? Flow chart. Question number 45, किसी डिवाइस द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले सभी कैरेक्टर्स को क्या कहते हैं? सही आंसर है character set. Question number 46, computer भाषा कोबल किसके लिए उपयोगी है? सही आंसर है व्यवसायिक कार्य के लिए। क्वेश्चन नंबर 47, कीबोर्ड में फंक्शन की संख्या कितनी होती है? सही आंसर है 12। कीबोर्ड में फंक्शन की संख्या 12 होती है। Question number 48, multimedia web page, website और वेब आधारित एप्लीकेशन विकसित करने के लिए सबसे लोकप्रिय लैंग्वेज होती है जावा। क्वेश्चन नंबर 49, इंटरनेट में प्रयुक्त कंप्यूटर लैंग्वेज है जावा। जावा इंटरनेट में प्रयुक्त कंप्यूटर लैंग्वेज है। सो गाइस, इस वीडियो में इतना ही। यह वीडियो कैसा लगा मेरे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपके पास कोई डाउट है तो मेरे कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। Thank you for watching this video.